नमस्कार, मैं जय देवांगन COMPETITION ACADEMY के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। तो दोस्तों, ये जो मेरा सेशन है, ये सेशन मैं चालू कर रहा हूँ अर्थशास्त्र के संभावित प्रश्नों के ऊपर। यानी कि आपने हमारे चैनल में पीछे वीडियोस देखे होंगे जिसमें जितने भी पी वाई क्यूज रहे हैं, यानी पिछले साल के जितने भी क्वेश्चंस आए हैं वो पहले डिस्कस हो चुके हैं। तो अभी मैं लेकर के आया हूँ आपके लिए संभावित प्रश्न, मतलब आगे हो सकता है कि इस तरह से प्रश्न बने। मैं ये नहीं कह रहा कि यही प्रश्न बनेगा, बल्कि इसी पैटर्न में आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। याद है मैंने एक वीडियो दिया था जिसमें हमने बताया था कि आ, किस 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 सब्जेक्ट है कितना कितना क्वेश्चन आ रहा है करके। तो आप देखेंगे कि जिस तरह से मैंने एनालिसिस किया तो पाया है, जैसे पिछली जो सरकार रही है कांग्रेस सरकार, उसमें अर्थशास्त्र के बहुत कम क्वेश्चन आते थे, लेकिन इससे पहले जो बीजेपी की सरकार रही है उसमें अर्थशास्त्र के काफ़ी वेटेज, काफ़ी अच्छा वेटेज रहा है, है ना। तो वहाँ जो क्वेश्चन आता था वो काफ़ी हद तक कोड में आया करता था। तो उसी पैटर्न में मैं आपके लिए क्वेश्चन लेके आया हूँ, तो उसको हम लोग अभी शुरुआत करेंगे, ठीक है। और आगे मैं आपको चैप्टर वाइज ऐसे क्वेश्चंस देते रहूंगा। तो आज का जो हमारा चैप्टर है वो अर्थशास्त्र के परिचय से है, ठीक है। तो इसको देख लेते हैं हम लोग, ठीक है। I hope आपको अच्छे तरीके से विजिबल हो रहा होगा ये, है ना। देखिए, तो पहला क्वेश्चन बोल रहा है, पहला क्वेश्चन बोल रहा है कि समष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत, समष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत किन किन आर्थिक इकाइयों को सम्मिलित किया जाता है। तो यहाँ पूछ रहा है कि समष्टि अर्थशास्त्र क्या होता है और उसके अंतर्गत क्या क्या चीजें शामिल की जाती हैं, है ना। तो इसको हम लोग समझ लेते हैं एक बार, समष्टि अर्थशास्त्र क्या होता है, ठीक है। देखिए, समष्टि अर्थशास्त्र जो होता है उसको हम लोग मैक्रो इकोनॉमिक्स बोलते हैं। वैसे शुरुआत से अगर मैं समझाने की कोशिश करूं आपको तो देखिए, अर्थशास्त्र के यानी इकोनॉमिक्स के, इकोनॉमिक्स के ना, इकोनॉमिक नहीं, हाँ, इकोनॉमिक्स के दो पार्ट होते हैं, इसको दो भाग में डिवाइड किया जाता है, ठीक है। एक होता है व्यष्टि अर्थशास्त्र जिसको हम माइक्रो इकोनॉमिक्स बोलते हैं, व्यष्टि ऐसे, ठीक है, व्यष्टि। और दूसरा होता है समष्टि, समष्टि अर्थशास्त्र जिसको हम लोग मैक्रो इकोनॉमिक्स बोलते हैं, मैक्रो, ठीक है। ये है समष्टि, व्यष्टि और समष्टि की बात हो रही है। तो हमें क्वेश्चन में पूछा जा रहा है समष्टि के बारे में, तो हम समष्टि कंसिडर करते हैं। देखिए, समष्टि क्या होता है कि इसमें अर्थव्यवस्था के वृहद पहलुओं का अध्ययन किया जाता है, वृहद पहलुओं का, ठीक है। अर्थव्यवस्था के वृहद पहलुओं का अध्ययन किया जाता है। जो वृहद पहलू हैं, वृहद पहलुओं का अध्ययन किया जाएगा। तो वृहद पहलू मतलब क्या होता है कि इसको हम इंग्लिश समझ सकते हैं कि ये क्या है, ये लार्ज एस्पेक्ट्स होते हैं, लार्ज एस्पेक्ट्स होते हैं, वृहद पहलू होते हैं। तो वृहद पहलू किसको बोलते हैं भाई? जैसे नेशनल इनकम है, यानी कि राष्ट्रीय आय है, ठीक है, नेशनल इनकम है, राष्ट्रीय आय है, वो एक तरह का वृहद पहलू है, ठीक है। जैसे इसी में गरीबी है, पॉवर्टी है, जैसे बेरोजगारी है, अनएम्प्लॉयमेंट है, है ना, बेरोजगारी, अनएम्प्लॉयमेंट है। जैसे राजकोषीय नीति है, फिस्कल पॉलिसी है, राजकोषीय नीति है, है ना, जैसे बजट है, बजट है। तो ये कुछ ऐसे मैटर्स हैं, कुछ ऐसे मुद्दे हैं, कुछ ऐसे एस्पेक्ट्स हैं जिनको मैक्रो इकोनॉमिक्स के अंतर्गत लिया जाता है, समष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत लिया जाता है, है ना। इसके बारे में किसने बताया है? इसके बारे में बताया है जॉन मेनार्ड कीन्स ने इसके बारे में बताया है। जे एम कीन्स ने मैक्रो इकोनॉमिक्स के बारे में बताया है, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ठीक है। <clears throat> देखिए क्वेश्चन बोल रहा है कि समष्टि अर्थशास्त्र में क्या शामिल होता है, है ना। तो यहाँ बोल रहा है राजकोषीय नीति है, मौद्रिक नीति है, मुद्रास्फीति है, सरकारी बजट है। तो यहाँ पे जो कोड दिया हुआ है, कोड में अलग-अलग चीजें बताई जाती हैं, तो इसके हिसाब से कोड जो डी है, यानी कि जो आंसर डी है वो सही होगा, यानी कि सभी इसमें समष्टि अर्थशास्त्र में शामिल होंगे, है ना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो बोल रहा है कि वस्तु की मांग किस चीज को बताती है, किस चीज को निर्दिष्ट करती है। भाई वस्तु की मांग क्या बताएगी? ऑप्शन डी जो है किसी विशिष्ट समयावधि के दौरान किसी निश्चित कीमत पर मांगा गया परिमाण, है ना। तो ये होता है कि भाई जिस चीज की मुझे जरूरत हो और उस चीज के लायक मेरे पास बजट हो तो मैं क्या करूंगा, उस चीज को खरीद लूंगा। अब मुझे अभी कार की जरूरत है और मैं आ, मांग करता हूँ ऑडी की, लेकिन ऑडी के लिए मेरे पास पैसे नहीं है तो मैं उसको नहीं खरीद सकता। तो मैं क्या करूँगा, जितना मेरे पास पैसा है उस उस कैटेगरी का या उस मेरे बजट के हिसाब से मैं कार खरीद सकता हूँ। तो मांग हो और उसके लायक परिमाण हो, यानी कि पैसे हो, तो ये इसका जो आंसर होगा वो डी सही आंसर होगा, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड बोल रहा है, निम्नलिखित में कौन सा या कौन से किसी व्यक्ति की वस्तु की मांग को प्रभावित करते हैं। मतलब ये बोल रहा है कि मांग को प्रभावित करने वाले फैक्टर्स कौन-कौन से हो सकते हैं। तो देखिए मांग को प्रभावित करने वाले फैक्टर्स क्या होते हैं, पहला तो वस्तु की कीमत होती है, है ना। दूसरा, दूसरा क्या हो सकता है, दूसरा बोल रहा है कि उपभोक्ता की आय भी मैटर करता है और संबंधित माल की कीमत है। तो वस्तु की कीमत और संबंधित माल की कीमत तो एक ही बात है, और उपभोक्ता की आय ये बहुत बड़ा फैक्टर होता है किसी वस्तु को खरीदने में, है ना। तो जैसे इससे पहले क्वेश्चन में हमने समझा था कि भाई इनकम अगर अच्छा हो तो व्यक्ति क्या सोचता है, अपने लिए अलग-अलग सुविधाओं को सोचता है, है ना। तो यहाँ पर मैटर करता है व्यक्ति का इनकम। तो तीनों चीजें यहाँ पे क्या बता रही हैं, सही है इसकी आंसर। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा, वो आंसर सी इसका सही होगा, यानी वस्तु की कीमत और उपभोक्ता की आय और संबंधित माल की कीमतें। तो ये तीनों ऑप्शन इसका सही है। कुछ इसी तरह से क्वेश्चन आपको पूछता था पिछली गवर्नमेंट, यानी कि बीजेपी की सरकार जो रही है वो पिछली तरह से इस तरह से क्वेश्चन पूछा। दो हज़ार अठारह के पहले आप क्वेश्चन उठा के देखोगे तो कुछ इसी पैटर्न में क्वेश्चन आया, तो सेम पैटर्न में आपको मैं, मैं क्या करूंगा, दस पंद्रह क्वेश्चन लेकर के आऊंगा, ठीक है। चैप्टर वाइज पढ़ेंगे, क्लियर होते चला जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट।
क्वेश्चन नंबर फोर बोलता है कि निम्नलिखित में से किन किन चीजों की आवश्यकता होती है, किस लिए, वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन के लिए, है ना। तो इनमें से किसकी आवश्यकता होती है, कोई वस्तु और सेवा को उत्पादन करना हो तो किसकी किसकी आवश्यकता पड़ेगी। देखिए, क्या उसमें श्रम की आवश्यकता पड़ेगी, क्या उसमें भूमि की आवश्यकता पड़ेगी, क्या उसमें मानव पूंजी की आवश्यकता पड़ेगी, क्या उसमें भौतिक पूंजी की आवश्यकता पड़ेगी। देखिए, सबसे पहली बात तो भूमि की आवश्यकता पड़ेगी। भूमि की आवश्यकता पड़ेगी मतलब ये है कि जब भूमि ही नहीं रहेगी तो किसी वस्तु को उत्पादन या सेवा का उत्पादन कैसे हो सकता है, है ना। तो वस्तु को उत्पादन या सेवा के उत्पादन के लिए भूमि सबसे बड़ा फैक्टर होता है। उसके बाद श्रम की आवश्यकता पड़ती है, लेबर की आवश्यकता पड़ती है। उसके बाद पैसे चाहिए, भौतिक पूंजी चाहिए। उसके बाद क्या चाहिए, जो भी सामान बना है उसको मार्केट तक ले जाने के लिए लोग तो चाहिए ही चाहिए, यानी कि श्रम यानी कि मानव पूंजी भी जरूरत पड़ेगी, यानी ह्यूमन रिसोर्सेज की भी यहाँ आवश्यकता होती है। यानी कि इसका जो आंसर है वो चारों सही हैं, यानी कि उपयुक्त सभी। मैं ऐसा उपयुक्त सभी वाला ऑप्शन इससे लेके आ रहा हूं ताकि आप पढ़ें, समझें और आपसे लॉजिक लगाते बने, क्योंकि इकोनॉमिक्स को रटा नहीं जाता, इकोनॉमिक्स को समझा जाता है, तो समझ करके आप इसको आराम से बना सकते हो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव और क्वेश्चन नंबर सिक्स। ठीक है, देखिए आर्थिक क्रियाकलापों के अंतर्गत द्वितीय क्षेत्र में क्या शामिल होता है, और क्वेश्चन नंबर थर्ड सिक्स में बोला है कि आर्थिक क्रियाकलापों के अंतर्गत तृतीय क्षेत्र में क्या शामिल होता है। तो पहले हम क्षेत्रों को समझ लेते हैं, फिर ये क्वेश्चन आपसे आराम से बन जाएगा। ठीक है, देखिए क्षेत्रों को समझते हैं, क्षेत्रों को समझ लेते हैं। ठीक है, तो हम बात कर रहे हैं इकोनॉमी की। ठीक है, देखिए इकोनॉमी के क्षेत्र होते हैं, अर्थशास्त्र के क्षेत्र होंगे इकोनॉमी। ठीक है, अर्थशास्त्र के कितने क्षेत्र होते हैं, तो अर्थशास्त्र के मोस्टली हम देखते हैं तीन क्षेत्र होते हैं। तीन क्षेत्र के अंतर्गत दो क्षेत्र और होते हैं जिसे चतुर्दिक और पंचक बोलते हैं, तो उधर नहीं जाना है आपको। यहाँ आपको ध्यान देना है कि प्राथमिक क्षेत्र में क्या बोला गया है, यानी कि प्राइमरी सेक्टर किसको बोलते हैं, दूसरा सेकेंडरी सेक्टर किसको बोलते हैं, यानी कि द्वितीयक क्षेत्र क्या होता है, और तीसरा होता है टर्सरी सेक्टर किसको बोलते हैं, टर्शियरी सेक्टर। ठीक है, तो तीन क्षेत्र यहाँ पे हमें देखने को मिलता है। प्राइमरी सेक्टर में क्या होता है कि जो भी नेचर से आपको मिलता है वो प्राइमरी सेक्टर में आता है, यानी नेचुरली यानी इन्वायरमेंट से जो भी हमें प्राप्त होता है वो अपने आप में फिनिश्ड प्रोडक्ट्स होता है, यानी तैयार वस्तु होता है, हम उसको इस तरह पे कंज्यूम कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए कि आपको एप्पल मिल गया, और एप्पल क्या है, एप्पल अपने आप में फिनिश्ड प्रोडक्ट है, उसको आप ऐसे ही यूज़ कर सकते हो, यानी उसको ऐसे ही आप कंज्यूम कर सकते हो। तो जो भी चीज़ें हमें पर्यावरण से मिलती हैं वो अपने आप में तैयार माल होती हैं और उसको हमको ऐसा ही यूज़ करते हैं, इसको ऐसा ही कंज्यूम किया जा सकता है। वो क्या है, प्राइमरी सेक्टर है। तो इसके अंतर्गत क्या आएगा, कृषि आएगा, है ना, कृषि यानी एग्रीकल्चर आएगा। ठीक है, दूसरा क्या आएगा, एनिमल हस्बेंड्री आएगा, यानी पशुपालन आएगा, इसी में एनिमल हस्बेंड्री पशुपालन, ठीक है, एनिमल हस्बेंड्री आता है। इसी में आता है मधुमक्खी पालन, यानी बी कीपिंग आता है, मधुमक्खी पालन, मधुमक्खी पालन बी कीपिंग आता है, ठीक है। इसी में क्या आता है, इसी में आता है वानिकी आता है, फॉरेस्ट्री, वानिकी आता है, फॉरेस्ट्री, ठीक है। इसमें और क्या आता है, देखिए खनन उत्खनन आता है, खनन उत्खनन आता है, उत्खनन, खनन उत्खनन, है ना। तो आप देखेंगे कि कृषि और कृषि संबद्ध जितने भी समस्त कार्य हैं वो सब प्राइमरी सेक्टर में आते हैं, प्राथमिक क्षेत्र में लिए जाते हैं। अब यहाँ क्या होता है सेकेंडरी सेक्टर में कि जो भी हमें प्राइमरी सेक्टर से मिला है उसको हम यहाँ रॉ मटेरियल के रूप में यूज करते हैं, कच्चे माल के रूप में यूज करते हैं, रॉ मटेरियल के रूप में यूज करते हैं। मान लीजिए कि आपको यहाँ क्या मिल गया, टमाटर मिल गया, है ना, टोमेटो मिल गया। यहाँ आपको क्या मिल गया, टमाटर मिल गया। तो टमाटर मिला तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, वो एक रॉ प्रोडक्ट है, रॉ मटेरियल है। यहाँ आके उसको प्रोसेस्ड कर देंगे, प्रसंस्कृत कर देंगे और बना देंगे हम सॉस बना देंगे, सॉस, ठीक है। यहाँ बन गया वो क्या बन गया, सॉस बन गया। तो यहाँ आप देखते हैं कि वो प्रोसेस्ड हुआ तो उसका जो फॉर्म था वो चेंज हो गया है, है ना, यानी कि वो यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग हो चुका है। बात समझ में आ रहा है, वो विनिर्मित हो चुका है, विनिर्माण किया जा चुका है। तो जो भी चीजें प्राइमरी सेक्टर से मिल रही हैं उसको रॉ मटेरियल के रूप में यूज किया जाता है, कहाँ, सेकेंडरी सेक्टर में, ठीक है, और एक नया ही प्रोडक्ट बनाया जाता है। तो इसमें क्या क्या चीजें आती हैं भाई, इसमें आएँगी जैसे इंडस्ट्रीज आएँगी, यानी कि उद्योग इसमें आता है, उद्योग, ठीक है, उद्योग आता है इसमें। उसके साथ साथ ही हम देखते हैं यहाँ क्या आता है, कंस्ट्रक्शन आता है, कंस्ट्रक्शन यानी कि निर्माण कभी यहाँ पे लिया जाता है, निर्माण, ठीक है, निर्माण आता है। इसी में आता है विनिर्माण, मैन्युफैक्चरिंग। मैन्युफैक्चरिंग क्या होता है, मैन्युफैक्चरिंग में छोटे छोटे वस्तुओं की सहायता से कुछ दूसरे वस्तु का निर्माण करना, वो क्या कहलाता है, विनिर्माण कहलाता है। जैसे अभी टमाटर था तो टमाटर में सिर्फ टमाटर का ही सॉस नहीं होता, उसमें और चीजें मिलाई जाती हैं, फिर वो क्या होता है, प्रसंस्कृत होकर क्या बन जाता है, सॉस बन जाता है। तो एक तरह का विनिर्माण है, ठीक है। फिर देखिएगा विनिर्माण के बाद यहाँ इसमें आता है विद्युत आता है, इलेक्ट्रिसिटी आती है, इलेक्ट्रिसिटी। फिर इसमें आता है गैस एवं जल आपूर्ति होता है, गैस एंड वाटर सप्लाई होता है, गैस एवं जल आपूर्ति, वाटर सप्लाई इसमें लिया जाता है। टर्सरी सेक्टर क्या होता है, टर्सरी सेक्टर में हम देखते हैं कि यहाँ सेवा क्षेत्र है, सर्विस सेक्टर है, है ना। ये मोस्टली क्या है, सर्विस सेक्टर, इसमें सर्विस को लिया जाता है। जैसे इसमें बीमा, बैंकिंग, संचार, ठीक है, भंडारण, और इसी में हम देखते हैं होटल है, हॉस्पिटल है, ठीक है, ये सब चीज़ें इसी में आती हैं। परिवहन है, पर्यटन है, सब किसका हिस्सा है, टर्सरी सेक्टर का ही हिस्सा है, ठीक है। अब एक बार क्वेश्चन को देख लेते हैं। <clears throat> देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि इनमें से कौन सा द्वितीयक क्षेत्र में शामिल है, ये पूछ रहे हैं, है ना। तो द्वितीयक क्षेत्र में शामिल कौन सा है, एक बार आप देखिए, टिक करिए। क्या विनिर्माण है? हाँ है। पशुपालन कौन सा क्षेत्र है? वो तो प्राथमिक क्षेत्र है। उत्खनन प्राथमिक क्षेत्र है। वानिकी प्राथमिक क्षेत्र है। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर जो होगा वो ए ऑप्शन सही होगा। अब इसमें बताना है कि आपको इसमें तृतीय क्षेत्र में क्या शामिल है। अक्सर इस तरह क्वेश्चन जो है ना पूछे गए हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ बोल रहा है कि तृतीय क्षेत्र में क्या क्या शामिल होता है? क्या बैंकिंग शामिल होता है? बिल्कुल शामिल होता है। क्या शिक्षा शामिल होता है? हाँ बिल्कुल शामिल होता है। स्वास्थ्य होता है, संचार होता है, ये चारों चीजें इसमें शामिल होती हैं। मैंने क्वेश्चन का पैटर्न ही ऐसा बना रखा है ताकि आप आराम से इसको बना सको, थोड़ा सा कॉन्फिडेंस अंदर में आपको आते रहे। क्योंकि मैंने देखा है कि इकोनॉमिक्स पढ़ने के बाद क्या होता है कि लोग थोड़ी ना डिमोटिवेट हो जाते हैं, क्वेश्चन नहीं बन रहा है, क्योंकि इसमें रटने जैसा कुछ चीज़ होता नहीं है, समझना है तो आपको समझ के बनाना है। इसलिए मैंने क्वेश्चन ऐसे तैयार किए हैं ताकि आपसे वो आराम से बने, एनालिसिस करते करते आप आराम से सीख जाओ, है ना। तो यहाँ चारों के चारों ऑप्शन सही है, यानी कि ऑप्शन डी जो है वो इसका सही आंसर होगा, ठीक है। देखते हैं, है ना, क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या बोल रहा है कि इसमें जीडीपी के बारे में आपको सही सही बताना है, है ना। जीडीपी में यहाँ पे क्या बोला है देखिए, नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सकल घरेलू उत्पाद की सही तरीके से व्याख्या करता है, ये बोल रहे हैं, है ना, सकल घरेलू उत्पाद की सही तरीके से व्याख्या करता है। तो सबसे पहले आप ये समझ लीजिए कि सकल घरेलू उत्पाद होता क्या है, ठीक है, आपको ये क्वेश्चन बन जाएगा आराम से, ठीक है। देखिए सकल घरेलू उत्पाद क्या होता है, सकल घरेलू उत्पाद को हम ऐसे समझ सकते हैं, उसको इंग्लिश में कहा जाता है जीडीपी, है ना। जीडीपी, जीडीपी मतलब होता है ग्रॉस, ग्रॉस यानी होता है हिंदी में सकल कहा जाता है इसको, सकल। डी यानी होता है डोमेस्टिक, डोमेस्टिक, ठीक है ना, डोमेस्टिक यानी घरेलू, घरेलू शब्द क्या है इसको हम समझेंगे, ठीक है। और होता है प्रोडक्ट, प्रोडक्ट यानी होता है उत्पाद, तो उत्पाद क्या होता है इसको भी हम समझेंगे, ठीक है। देखिए तो सकल घरेलू उत्पाद में क्या शामिल किया जाएगा, सकल, सकल मतलब ये हो रहा है कि इसमें कुछ और चीज घटाया जाना बाकी है, ये शुद्ध नहीं है। दो शब्द हैं, शुद्ध और सकल। तो शुद्ध क्या होता है कि उसमें और अभी कुछ नहीं घटाना है, वो अपने आप में नेट है, शुद्ध है। तो ये शुद्ध नहीं है, इसका मतलब ये हो रहा है कि इसमें कुछ चीज घटाया जाना बाकी है, पहली बात, ठीक है। घरेलू, घरेलू क्या होता है भाई, घरेलू के अंतर्गत कौन कौन से क्षेत्र शामिल होते हैं और घरेलू में क्या क्या चीजें यहाँ पे ली जाएँगी, तो उसको मैं थोड़ा सा आपको मैपिंग के माध्यम से क्लियर कर देता हूँ। तो देखते हैं घरेलू क्षेत्र के बारे में। देखिए घरेलू क्षेत्र में क्या आता है, घरेलू क्षेत्र में क्या आता है कि जो भारत का पूरा क्षेत्र है बत्तीस सतासी दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर का जो पूरा क्षेत्र है वो इसमें शामिल होता है, पहली बात, ठीक है।
भारत में क्या होता है, जो मुख्य भूमि होती है उससे 200 नॉटिकल माइल तक का जो वाटर एरिया होता है, 200 नॉटिकल माइल तक का जो वाटर एरिया होता है यानी कि जो जल क्षेत्र होता है वो भी इसमें शामिल होता है। और भारत का जो वायुमंडल है यानी कि जो एटमॉस्फेयर है, एटमॉस्फेयर है वो भी इसमें शामिल होता है। तो ये घरेलू क्षेत्र कहलाता है, है ना। तो भारत का जितना भी टेरेस्ट्रियल एरिया है यानी कि जितना भी उसका स्थल क्षेत्र है वो भारत का वाटर एरिया है और भारत का जो एटमॉस्फेयर है वो वो सब घरेलू क्षेत्र में शामिल होगा। और यहाँ कोई भी व्यक्ति, चाहे वो भारत का हो चाहे भारत का ना हो, यहाँ आकर के अगर उत्पादन कर रहा है, अपना इनकम अर्न कर रहा है, तो सब भारत के जीडीपी में शामिल होगा, ठीक है। तो यहाँ क्या बोला जाता है, मैटर ये नहीं करता कि कोई व्यक्ति भारत का है, नागरिक है या नागरिक नहीं है, निवासी है या निवासी नहीं है, आई मीन गैर निवासी है, कोई भी हो, बस उसका उत्पादन केंद्र बिंदु क्या होना चाहिए, घरेलू क्षेत्र होना चाहिए। और घरेलू क्षेत्र में ये चीजें शामिल होती हैं जो पूरा भारत मैंने बनाया है वो यहाँ पे, ठीक है। और उसका वायुमंडल और 200 नॉटिकल मील तक का जो उसका जल क्षेत्र होता है वो सब इसमें शामिल होगा। और अगर यहाँ आकर कोई क्या करता है, इनकम अर्न कर पा रहा है, वो यहाँ प्रोडक्शन कर रहा है, मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है, जो भी है, तो वो उसका जो भी अर्न होगा वो भारत के जीडीपी में शामिल होगा, ठीक है। प्रोडक्ट का क्या मतलब होता है भाई, प्रोडक्ट का मतलब होता है फाइनल प्रोडक्ट है, फाइनल प्रोडक्ट। फाइनल प्रोडक्ट मतलब हम अंतिम उत्पाद समझ सकते हैं, ठीक है, अंतिम उत्पाद। तो अंतिम उत्पाद क्या होता है, जैसे कोई भी चीज है, जैसे मान लीजिए कि कॉटन है, है ना, रुई है, कॉटन है, तो कॉटन को कॉटन के रूप में गणना तब करते हैं, ठीक है, जब वो अंतिम रूप से इस रूप में प्रयोग किया जा रहा हो। जैसे मान लीजिए कॉटन है, हंड्रेड क्या है, हंड्रेड टन यहाँ पे उत्पादन किया गया, ठीक है ना, सौ टन उत्पादन किया गया, तो इसमें से क्या किया गया, पचास टन का कपड़ा बना दिया गया, क्लोथ्स बना दिया गया। तो इसको आप क्लोथ के रूप में गणना करेंगे, ना कि कॉटन के रूप में। और अगर पचास टन का प्रयोग घरेलू के लिए कर लिया गया, डोमेस्टिक यूज में बना दिया, गद्दा बना दिया गया भाई इसका, है ना, तो पचास टन का प्रयोग हम घरेलू के रूप में गणना कर लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से अंतिम रूप में जिस रूप में उसको यूज किया गया हो उसी को बोलते हैं फाइनल प्रोडक्ट, है ना। तो ये जीडीपी के बारे में है। अब क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है ये आपको क्लियर हो जाएगा, है ना। वैसे <clears throat> देखिए, किसी विशेष वर्ष में देश के करदाताओं नागरिकों द्वारा उत्पादित सभी मध्यवर्ती वस्तुओं और सेवाओं का मूल्य, मध्यवर्ती और वस्तुओं का सेवाओं का, अभी तो हमने अंतिम वस्तु पढ़ा है, मध्यवर्ती कैसे हो सकता है, पहली बात। दूसरा बोल रहा है करदाताओं द्वारा, तो सिर्फ जो टैक्स पेयर हैं उन्हीं लोग के द्वारा, उन्हीं लोग को ही शामिल नहीं किया जाता, बल्कि कोई भी इसमें शामिल किया जा सकता है। तो फर्स्ट ऑप्शन तो क्या है, रॉन्ग दिख रहा है, है ना। दूसरा ऑप्शन देखते हैं, किसी विशेष वर्ष में देश के नागरिकों द्वारा देश के भीतर एवं बाहर, बाहर तो नहीं हो सकता क्योंकि घरेलू क्षेत्र बोला है और घरेलू क्षेत्र में हमने पढ़ा है कि तीन चीजें शामिल की गई हैं, है ना। उसके बाद बोल रहा है किसी विशेष वर्ष में देश के भीतर उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का मूल्य, ये यहाँ पे मैच कर रहा है। आप देखिएगा यहाँ पे हमने देखा था कि आ, क्या होना चाहिए, भीतर होना चाहिए और क्या होना चाहिए, जरूरी नहीं है कि वो देश का नागरिक हो या नागरिक ना हो, निवासी हो या ना हो, लेकिन अंतिम उत्पाद को इसमें शामिल किया जाता है। तो इसका आंसर जो सी है वो सही होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं निम्नलिखित में कौन सा या कौन से कथन सत्य है, ये आपको बताना है, ठीक है। देखिए, विकसित देशों की अर्थव्यवस्था में अधिकांश श्रमजीवी श्रमजीवी लोग सेवा क्षेत्र में ही नियोजित होते हैं। ऑब्वियसली ये सही है, ठीक है। देखिए, विकसित कंट्रीज जो होती हैं, यानी कि जो डेवलप्ड कंट्रीज होती हैं, वहाँ पे क्या होता है कि सेवा क्षेत्र का योगदान ज़्यादा होता है, यानी जो इसका कथन एक है वो सही है, ठीक है। दूसरा, प्राथमिक एवं द्वितीयक क्षेत्र का विकास जितना अधिक होगा, तृतीयक क्षेत्र का विकास भी उतना ही अधिक होगा, ये बात भी सही है। देखिए, अगर प्राथमिक क्षेत्र का विकास होता है, कृषि क्षेत्र का विकास होता है, ठीक है, द्वितीयक क्षेत्र में प्रोडक्शन ज़्यादा होता है, तो क्या करेगा, वो परिवहन को बढ़ावा देगा ना, ले जाने के लिए, मार्केट तक ले जाने के लिए परिवहन को बढ़ावा देगा, तो तृतीयक क्षेत्र तो बढ़ेगा ही। तो जितना ज़्यादा प्राथमिक और द्वितीयक क्षेत्र का विकास होगा, तृतीयक क्षेत्र उतना ही आगे बढ़ेगा, यानी कि ये कथन भी सही है। यानी इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन सी होगा, एक और दो दोनों होगा। इसी तरह से क्वेश्चन पूछा हुआ है, इसी पैटर्न में क्वेश्चन आपके लिए लेके आता रहूंगा, ठीक है। नाइन नंबर क्वेश्चन देखते हैं, थोड़ा सा अलग क्वेश्चन मैंने सब सेलेक्ट किया हुआ है। देखिए, औपनिवेशिक काल में, मतलब आज़ादी के पहले की बात हो रही है, औपनिवेशिक काल में विभिन्न आर्थिक क्षेत्रों में संलग्न जनसंख्या के आधार पर निम्नलिखित क्षेत्रों को घटते क्रम में लगाना है, घटते क्रम में लगाना है। मतलब सबसे पहले ज़्यादा जिसमें संलग्न रहे होंगे, उसके बाद और सबसे नीचे में क्या आएगा, सबसे कम जिसमें संलग्न रहे होंगे, है ना, घटते क्रम में लगाना है। तो देखिए, तो उस समय कृषि सर्वाधिक मात्रा में की जाती थी, है ना, आज़ादी के पहले कृषि का जो बोलबाला था वो काफ़ी ज़्यादा था, लोग उसमें ज़्यादा संलग्न थे। उसके बाद क्या है, देखिए, उसके बाद हमारे यहाँ विनिर्माण, विनिर्माण का संबंध किससे है, जनरली विनिर्माण का संबंध जो उद्योग से है, और आज़ादी के पहले हमारे यहाँ उद्योगों का उतना ज़्यादा विस्तार नहीं था। तो दूसरा जो रहा है वो सेवा क्षेत्र रहा है, और तीसरा जो रहा है वो विनिर्माण रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ क्या आएगा, पहला कृषि क्षेत्र आएगा और दूसरा आएगा आ, सेवा क्षेत्र, और तीसरा क्या आएगा, विनिर्माण क्षेत्र, यानी कि एक, तीन और दो आएगा, है ना, एक, तीन और दो। तो ऑप्शन सी आप देख पा रहे होंगे एक, तीन और दो के पैटर्न में स्थापित है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, सी होगा, ठीक है। इसको आपको बनाना है। देखिए फिर से समष्टि का क्वेश्चन आया हुआ है। समष्टि अर्थशास्त्र में आर्थिक एजेंट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। आर्थिक एजेंट के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो क्या आर्थिक एजेंट व्यक्ति और संस्थाएं जो आर्थिक निर्णय लेते हैं आर्थिक एजेंट कहलाते हैं? जी बिल्कुल कहलाते हैं। तो व्यक्ति और संस्थाएं जो समष्टि अर्थशास्त्र है उसमें जो आर्थिक निर्णय लेते हैं उनको क्या कहा जाता है, उनको आर्थिक एजेंट कहा जाता है, ठीक है। आर्थिक एजेंट के अंतर्गत सरकार भी हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है भाई। आ, सरकार क्या हो सकता है, सरकार संस्थाएं हो सकती हैं, निगम हो सकती हैं, ये सब क्या है आर्थिक एजेंट के रूप में शामिल किया जाता है ना। आप पढ़े होंगे आ, कंपनी अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन, उसमें क्या बोला जाता है? उसमें बोला जाता है कि जो विधिक व्यक्ति है उसको भी व्यक्ति के रूप में मान्यता दिया जाता है, है ना। तो सरकार जो है, निगम बैंक जो है, वो सब क्या है, इसी के अंदर शामिल किए जाते हैं। तो आप ये ध्यान रखिएगा, ये कुछ फैक्ट मैंने आपको बना के दिए हुए हैं, किसके लिए? समष्टि अर्थशास्त्र के लिए, ठीक है। तो समष्टि अर्थशास्त्र में आप ध्यान रखिए कि व्यक्ति और संस्थाओं को जो आर्थिक निर्णय लेते हैं, आर्थिक एजेंट कहा जाता है। इसमें सरकार, निगम, बैंक ये सब शामिल इसमें होते हैं, यानी कि ऑप्शन ए और दो, एक और दो दोनों सही हैं, यानी कि ऑप्शन सी जो इसका सही आंसर होगा। चलिए पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को अभी आपको बनाना है, ठीक है। देखिए पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को निम्न में से किस और नाम से जाना जाता है? आप जानते हैं पूंजीवादी अर्थव्यवस्था क्या होता है, कैपिटलिस्ट इकोनॉमी कहा जाता है। तो इसमें क्या होता है कि निजी क्षेत्रों का क्या होता है, वर्चस्व होता है। इसमें सरकारी क्षेत्रों का ज्यादा वर्चस्व नहीं होता, मतलब इनका जो इंटरवेंशन होता है सरकारी क्षेत्र का वो नगण्य होता है, ना के बराबर होता है। हाँ, इनमें इनका हस्तक्षेप ना के बराबर होता है, है ना। तो ये डिपेंड करता है किसके ऊपर डिपेंड करता है भाई, ये डिपेंड करता है बाजार के ऊपर कि बाजार में किस वस्तु की मांग है तो उसी के वस्तु उत्पादन ज्यादा करेंगे और ऐसी वस्तु के उत्पादन करेंगे जिसमें सर्वाधिक मात्रा में लाभ कमाया जा सके। इसके बारे में बताया था एडम स्मिथ ने अपनी पुस्तक द वेल्थ ऑफ नेशन में 1776 में, है ना। तो ये क्या है, बाजार अर्थव्यवस्था है, यानी कि ऑप्शन बी जो होगा इसका सही आंसर होगा, ठीक है। चलिए चलते हैं आगे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 12 बोल रहा है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। खुली अर्थव्यवस्था में एक राष्ट्र से दूसरे राष्ट्र के बीच वस्तुओं और सेवाओं का व्यापार होता है। तो आप जानते होंगे कि खुली अर्थव्यवस्था और बंद अर्थव्यवस्था दो प्रकार की अर्थव्यवस्थाएँ होती हैं, है ना। अगर हम इसको विदेशी संबंध के आधार पर बात करें तो अर्थव्यवस्था के दो प्रकार होते हैं विदेशी संबंध के आधार पर, है ना। विदेशी संबंध के आधार पर बात करें यानी कि फॉरेन रिलेशन के आधार पर बात करें तो अर्थव्यवस्था के दो प्रकार होते हैं ना। विदेशी संबंध के आधार पर दो प्रकार होते हैं। एक क्या होता है, एक होता है ओपन यानी कि खुली अर्थव्यवस्था, खुली अर्थव्यवस्था, और दूसरा होता है, दूसरा होता है क्लोज यानी कि बंद अर्थव्यवस्था, क्लोज यानी कि बंद अर्थव्यवस्था। तो खुली अर्थव्यवस्था में क्या होता है कि यहाँ पर जो रेस्ट्रिक्शन होते हैं बहुत ही लिटिल होते हैं, यानी कि जो प्रतिबंध लगाए गए हैं वहाँ बहुत कम मात्रा में प्रतिबंध होता है। मतलब यहाँ जो आयात निर्यात है, जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट है, उसके ऊपर बहुत कम प्रतिबंध लगाया जाता है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट के ऊपर कम प्रतिबंध लगाया जाता है। कुछ चीज़ों के लिए प्रतिबंध होता है, ऐसा नहीं है कि प्रतिबंधित रहित है, ऐसा नहीं है, कुछ प्रतिबंध होता है। और यहाँ क्या होता है कि फुल्ली रेस्ट्रिक्टेड होते हैं, यहाँ पूर्ण रूप से प्रतिबंध, प्रतिबंधित होते हैं, जैसे कि नॉर्थ कोरिया का आप देख सकते हैं, है ना। तो यहाँ क्या हो रहा है खुली अर्थव्यवस्था में कि वस्तुओं और सेवाओं का आयात निर्यात होता है और यहाँ नहीं होता है, कहाँ, बंद अर्थव्यवस्था में। बात समझ में आ गया, ठीक है। तो इसमें जैसे भारत है, हांगकांग है, अमेरिका है, जापान है, ब्रिटेन है, ठीक है, ये सब इसमें शामिल होते हैं ओपन में। यहाँ पे क्या आएगा, नॉर्थ कोरिया आएगा, है ना। तो चलिए क्वेश्चन देखते हैं।
देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, तो ऑप्शन जो कथन एक है वो तो सही लग रहा कि खुली अर्थव्यवस्था में एक राष्ट्र से दूसरे राष्ट्र के बीच में वस्तुओं और सेवाओं का व्यापार होता है, बिल्कुल सही है, है ना। खुली अर्थव्यवस्था में भारत विश्व के अन्य देशों में उत्पादित वस्तुओं का उपभोग कर सकता है, बिल्कुल करता है ना भाई। चाइना से माल आता है, आप चाइना के फोन चला रहे हो, ठीक है, तो चाइना की चीजें आती हैं, अमेरिका की चीजें आती है, अमेरिका का फोन में तो आता है आईफोन। तो भारत क्या कर रहा है कि बाहर से देशों में जो उत्पादन किया गया है उसका यूज कर रहा है। तो इसका जो सही आंसर क्या होगा, इसका सही आंसर होगा वो होगा दोनों, यानी कि ए और बी दोनों, एक और दो दोनों होता है, ठीक है। चलिए अब यहाँ ध्यान रखिएगा, एक वक्र वाले क्वेश्चन है जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस सेशन में मैंने एक वक्र को भी सेलेक्ट किया था। उपभोक्ता आय स्तर और उपभोक्ता द्वारा खरीदी गई वस्तु की संतुलित मात्रा के बीच संबंध को दर्शाता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। देखिए उपभोक्ता आय स्तर और उपभोक्ता द्वारा खरीदी गई वस्तु की संतुलित मात्रा के बीच में संबंध दर्शाता है। कौन दर्शाता है भाई? एंजेल वक्र दर्शाता है, एंजेल वक्र दर्शाता है, ठीक है। तो एक बार हम एंजेल वक्र को समझ लेते हैं, क्या है ये एंजेल वक्र, है ना। देखिए एंजेल साहब का मानना क्या है, एंजेल, एंजेल वक्र, एंजेल, एंजेल एक लड़के हैं, एक मेल है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ये फीमेल नहीं है, नाम एंजेल है करके फीमेल मत समझ लीजिएगा। एंजेल कर्व, ठीक है ना, एंजेल कर्व। तो इनका संबंध ये कहाँ से है, मोस्टली ये जर्मनी से है, ठीक है, जर्मनी से है, जर्मनी के इकोनॉमिस्ट हैं। और इनका मानना ये है, इन्होंने यह सिद्धांत दिया है कि जैसे जैसे व्यक्ति की आय बढ़ती है, ठीक है, जैसे जैसे व्यक्ति की आय बढ़ती है उसमें क्या होता है कि उसका जो भोजन पर करने, खर्च करने का जो प्रतिशत होता है वो कम हो जाता है। यहाँ क्या बोल रहा है कि आय बढ़ने पर, आय बढ़ने पर, आय बढ़ने पर भोजन पर खर्च प्रतिशत कम होता है, भोजन पर खर्च प्रतिशत प्रतिशत ना, प्रतिशत कम होता है, कम हो जाता है, ठीक है, प्रतिशत कम हो जाता है। इसको एग्जाम्पल समझेंगे, समझ में आएगा। दूसरी बात क्या है, दूसरी बात इन्होंने बताया कि जो एंजेल वक्र है वो आय और उपभोग के मध्य संबंध दर्शाता है, आय और उपभोग के मध्य संबंध दर्शाता है, उपभोग के मध्य संबंध दर्शाता है, है ना, आय और उपभोग के मध्य संबंध दर्शाता है, ठीक है। यानी यहाँ बोल रहा है कि as the income grows thus the percentage of food is decreased, है ना। और यहाँ बोला जाता है कि ये कैसा संबंध दिखा रहा है, it denotes the relation between income and consumption, ठीक है। तीसरा बात क्या बोल रहा है, तीसरा बात ये बोल रहा है कि इसमें क्या होता है कि पूंजीगत वस्तुओं की खर्च बढ़ जाती है, पूंजीगत वस्तुओं की खर्च बढ़ती है, पूंजीगत वस्तुओं के लिए खर्च बढ़ता है, के लिए खर्च में वृद्धि होती है, है ना। तो यहाँ बोल रहा है कि जो expenditure on capitalist capital goods वो क्या होता है, वो इंक्रीज हो जाता है। तो इसको हम एग्जांपल समझते हैं, आपको क्लियर हो जाएगा। मान लीजिए कोई एक व्यक्ति है, व्यक्ति ए, ठीक है, इसका हम लिख लेते हैं कि यहाँ पर लिख लेता हूँ मैं आय लिख लेता हूँ, इनकम, ठीक है, और यहाँ लिख लेता हूँ उसका भोजन पर खर्च लिख लेता हूँ, भोजन पर खर्च, भोजन खर्च, और इधर लिख लेता हूँ उसका परसेंटेज, है ना, इनकम, ठीक है, expense on food, food percentage, वहाँ परसेंटेज है, है ना। देखिए अगर कोई व्यक्ति एक दिन में दो सौ रुपये कमाता है, एक दिन में ना, पर डे की बात हो रही है, एक दिन में दो सौ रुपये कमाता है, तो भोजन पर खर्च कितना करेगा, पचास रुपए कर रहा है, मान लीजिए पचास रुपए खर्च कर रहा है, तो कितना परसेंट आएगा उसका, पच्चीस परसेंट के आसपास आ जाएगा, है ना, ठीक है। अगर कोई व्यक्ति एक दिन में दस हजार रुपये कमा रहा है, ठीक है, दस हजार रुपये कमा रहा है, दस हजार रुपये कमा रहा है, अब अगर वो भोजन पर एक दिन में एक हजार रुपये खर्च करता है, मान लीजिए व्यक्ति एक दिन में दस हजार रुपये कमाता है, भोजन पर एक दिन में एक हजार रुपये खर्च करता है, तो क्या होगा, दस परसेंट आएगा खर्च, यहाँ देखेंगे पच्चीस परसेंट, दस परसेंट है कि नहीं, ठीक है। अब मान लीजिए कोई व्यक्ति एक लाख रुपए कमाता है, मान लीजिए कोई व्यक्ति एक लाख रुपए कमाता है और वो एक लाख रुपए कमाता है और दो हजार रुपए खर्च करता है भोजन पर, दो हजार रुपए खाना खा जाता है एक दिन में, तो कितना होगा, ये तो दो ही परसेंट हो जाएगा। तो आप यहाँ देखो क्या दिख रहा है कि जैसे जैसे आय बढ़ रही है क्या हो रहा है, खर्च का जो परसेंटेज है वो कम होता चला जा रहा है, ठीक है। और यही बात एंजल साहब बताते हैं, ठीक है। तो इसका वक्र कैसे बनता है, एक बार हम वक्र को भी बना के देख लेते हैं, ठीक है। वक्र देखिए, वक्र कैसे बनता है इसका, तो इसका जो वक्र है वो कुछ इस तरह से बनता है, वक्र, ठीक है। देखिए इस तरफ होगा फूड एक्सपेंस, यानी कि खाने का खर्च जो परसेंटेज है, फूड एक्सपेंस परसेंटेज की बात हो रही है, खाने के खर्च, है ना। इधर होगा आय, इनकम, इनकम आय। तो यहाँ देखेंगे हम लोग, यहाँ जो कर्व है कैसे बनेगा, वो इस तरह से बनेगा, देखिए, ठीक है। जब व्यक्ति का क्या होता है, जब व्यक्ति का आय ज़्यादा होता है, आय ज़्यादा होता है, ठीक है ना, तो उसका जो खर्च होगा वो क्या होगा, वो कम होगा। आय ज़्यादा होगा तो खर्च कम होगा, ठीक है। जब आय कम होगा तो क्या होगा, भोजन पर खर्च ज़्यादा होगा। आप दो बिंदु उठा लीजिए यहाँ पे देखिए, ठीक है। तो हम क्या देख रहे हैं कि यहाँ पर जब आय क्या था, आय ज़्यादा था, इनकम ज़्यादा था, तो खर्च भोजन पर क्या था, खर्च परसेंटेज का वो कम था। लेकिन आय जब कम था तो खर्च भोजन पर क्या रहा है, वो ज़्यादा रहा है, ठीक है ना। तो ये इस तरह से वक्र बनता है। बात समझ में आ गया। दूसरा वक्र इसी में क्या बनता है भाई, दूसरा वक्र बताया गया है कि कैपिटल जो गुड्स हैं उनमें वृद्धि होती है, कैपिटल गुड्स में क्या होती है, वृद्धि होती है। तो जैसे ही क्या होता है, इस तरफ हम देखते हैं, इस तरफ क्या बनता है, इस तरफ होता है इनकम, आय, ठीक है, और इस तरफ होता है पूंजीगत वस्तुएँ, कैपिटल गुड्स होती हैं, पूंजीगत वस्तुएँ होती हैं, कैपिटल गुड्स, है ना। तो इसमें क्या होगा कि जब व्यक्ति के पास पैसा आता है ना, तो दुनिया भर की सोचना शुरू कर देता है, टीवी खरीद लूँ, आईफोन खरीद लूँ, कार खरीद लूँ, तो ये पूंजीगत वस्तुएँ हैं, इनमें खर्च बढ़ जाता है। तो देखिए आय बढ़ेगा तो खर्च बढ़ेगा, है ना। पूंजीगत वस्तु में जैसे मान लीजिए आय यहाँ तक है तो खर्च भी यहाँ तक रहेगा, थोड़ा आय और बढ़ेगा तो पूंजीगत वस्तुओं में खर्च बढ़ना चालू हो जाता है। यहाँ पे वही बताया गया है कि जब पूंजीगत वस्तु, जब आय बढ़ता है तो पूंजीगत वस्तु में खर्च बढ़ता है, लेकिन फूड एक्सपेंसेस भी जो परसेंटेज होता है वो कम हो जाता है। ठीक है, तो इस सेशन में हम यहीं तक रखते हैं, नेक्स्ट सेशन में आपको जल्द ही लेकर आऊँगा। Thank you.